नमस्कार दोस्तों, Priyanka The Kitchen Queen में आपका स्वागत है। आज हम सीखेंगे हेल्दी मिक्स वेज सूप बनाना। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, बेल आइकन को प्रेस करें, जिससे आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। इसके लिए हमें चाहिए थोड़ा बारीक कटा हुआ बीन्स, थोड़ा बारीक कटा हुआ स्प्रिंग ऑनियन का ग्रीन वाला पार्ट, थोड़ा बारीक कटा हुआ गाजर, थोड़ा बारीक कटा हुआ शिमला मिर्च, बारीक कटा हुआ टमाटर, थोड़ा बारीक कटा हुआ स्प्रिंग ऑनियन का वाइट वाला पार्ट, टू टेबल स्पून कॉर्नफ्लोर, दो बारीक कटे हुए हरी मिर्च, थोड़ा ग्रेट किया हुआ लहसुन और अदरक, हाफ नींबू, एक छोटा टुकड़ा तेज़पत्ता, थोड़ा मटर के दाने, थोड़ा बटर, वन टेबल स्पून नमक, थोड़ा चिल्ली फ्लेक्स, थोड़ा काली मिर्च पाउडर और इसके अलावा हम लेंगे थोड़ा पानी। इसके बाद में हम एक पैन में बटर डाल लेंगे और बटर को मेल्ट कर लेंगे। बटर मेल्ट होने के बाद में हम इसको हल्का गर्म करेंगे। इसे हमें ज़्यादा गर्म नहीं करना है। अगर हम इसको ज़्यादा गर्म कर देंगे तो बटर जलने लगेगा। इसके बाद में हम इसके अंदर तेज़पत्ता डाल लेंगे। तेज़पत्ता डालने के बाद में हम इसके अंदर स्प्रिंग ओनियन का वाइट वाला हिस्सा डाल लेंगे और उसको मिला लेंगे। इसके बाद में हम इसके अंदर बारीक कटा हुआ हरा मिर्च और प्याज डाल देंगे और उसको लगातार चलाते हुए प्याज, लहसुन और हरी मिर्च का हल्का ब्राउन कलर आने तक पका लेंगे। यहाँ आप देख सकते हैं प्याज, लहसुन और हरी मिर्च का हल्का ब्राउन कलर आ गया है। इसके बाद में हमने यहाँ जो सब्जियों को बारीक बारीक कट करके रखा है वो सारी सब्जियाँ इसके अंदर डाल लेंगे और उसको अच्छे से मिला लेंगे। सब्जियों को मिक्स करने के बाद में हम इसके अंदर नमक डाल लेंगे और इनको अच्छे से मिला लेंगे। इसके बाद में हम इसके अंदर मटर डाल देंगे और इनको भी अच्छे से मिलाएंगे। यहाँ आप चाहें तो इन सब्जियों में से जो सब्ज़ी आपको पसंद नहीं है उसको स्किप कर सकते हैं और जो सब्ज़ी आपको पसंद है वो इसमें ऐड कर सकते हैं। इसके बाद में हम इसके अंदर दो तीन कटोरी पानी डाल लेंगे। सूप के अंदर पानी हम थोड़ा ज़्यादा रखेंगे क्योंकि सब्जियों को पकाने में भी थोड़ा सा पानी लग जाएगा, फिर जल जाएगा। इसके बाद में हम इसको कवर करके आठ से दस मिनट सब्जियों को सॉफ्ट होने तक पका लेंगे। बीच बीच में हम इसको चेक कर लेंगे। यहाँ हमारी सब्जियों को पकने में आठ से नौ मिनट लग गई हैं और सब्जियों को हमने एक बार मैश करके देख लिया है तो सब्जियाँ अच्छे से मैश होने लगी हैं। इसके बाद में हम गैस की फ्लेम को लो कर देंगे। इसके बाद में हम वन टेबल स्पून कॉर्नफ्लोर लेंगे, उसके अंदर थोड़ा सा पानी डाल लेंगे और उसको अच्छे से मिलाएंगे। इसके बाद में कॉर्नफ्लोर वाले पानी को हम सब्जियों के अंदर डालेंगे, एक साथ नहीं डालेंगे, थोड़ा थोड़ा डालेंगे और उसको अच्छे से मिलाते जाएंगे। इसके बाद में हम इसके अंदर काली मिर्च और चिल्ली फ्लेक्स डाल लेंगे, आप नींबू का रस डाल लेंगे और उनको भी अच्छे से मिला लेंगे।
इसके बाद में गैस की फ्लेम को हम मीडियम कर देंगे और मीडियम फ्लेम पे हम इसको दो तीन मिनट पकने देंगे। इसके बाद में हम इसके ऊपर से बारीक कटा हुआ स्प्रिंग ऑनियन डाल लेंगे और इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। यहाँ हमने टू टेबल कॉर्नफ्लोर लिया था, उसके अंदर से वन टेबल स्पून कॉर्नफ्लोर बचा के रखा है। अगर हम टू टेबल स्पून ही इसके अंदर डाल देते तो ये ज़्यादा गाढ़ा हो जाता और ज़्यादा गाढ़ा ये अच्छा नहीं लगता। सूप कोई भी हो वो हल्का पतला ही अच्छा लगता है। यहाँ आप देख सकते हैं, यहाँ हमने शानदार मिक्स वेज सूप बना के तैयार कर लिया है। अगर सूप आपको ज़्यादा पतला लगे तो आप बचा हुआ वन टेबल स्पून कॉर्नफ्लोर भी थोड़ा सा पानी में घोल लें और उसको वापस से अच्छे से मिला के और सूप में मिला के उसको दो मिनट पका के सूप तैयार कर लें। जैसा सूप आपको पसंद है उस प्रकार से आप सूप बना के तैयार कर लें। यहाँ आप देख सकते हैं हमने यहाँ शानदार सूप बना के तैयार कर लिया है। ये बहुत ही हेल्दी और टेस्टी बन के तैयार होता है। इसको आप सर्दियों में बना के एंजॉय करें। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, बेल आइकन को प्रेस करें, जिससे आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे।